वो कवे बहुत सैतान कवे थे एक नमबर के जूटे और चालबाज उन्हें दूसरे पक्षियों की रड़ाई होने से बहुत मज़ा आता कालू ये देखें बुलबुल का गोंसला अकेला है सायद वो पानी पीने नदी पर गई है और एक अंडा भी रखा है कालू तुम जल्दी से ये गोंसला और अंडा नीचे गिरा दो जब बुलबुल यहां आएगी तो उस मिठु का नाम लगा देंगे जो बड़ी मजे से सो रहा है फिर कालू का वह बिलकुल ऐसा ही करता वो बुलबुल के गोंसले को नीचे फैक देता और थोड़ी दूड बैठकर बुलबुल का इंतजार करते गोरी तो ता ही क्या हम कबूतर या छोटी चड़िया का भी तो नाम लगा सकते हैं कालू मिठू तो था ही सही रहेगा तुम भूल गई हो क्या अभी पुश दिल पहले बुलबुल और मिठू की लड़ाई हुई थी जरा याद करो बुल बुल आप अपना गोंसला किसी दूसरी पेड़ पर बना लें क्यों तोते ये पेड़ क्या तुम्हारा है मैं तो यहीं अपना गोंसला बनाऊंगी जंगल सब पक्षियों का सांजा है हाँ तोते भीया बुल बुल एकदम ठेक कह रही है इस जंगल के पेड़ हम सब के हैं कोई अपनी मरजी नहीं चला सकता लेकिन चडिया बहन जंगल में जितने भी अमरूद के पेड़ है उनकी देखरेक मैं करता हूं और अमरूद खाने से भी किसी को नहीं रोकता मैं बस अमरूद के पेड़ों को स्वस्त और भला देखना चाहता हूं चिडिया बहन मैं इस पेड़ को कोई नुकसान नहीं पहुचाऊंगी आप बोल दे मिठ्थू से ठीक है मिठ्थू तोते अब आप बुल बुल से नहीं लड़ोगे वो पेड़ का दिहान रखेगी हाँ गोरी याद आया अब समझ में आया तुम मिठ्थू का क्यों बोल रही हो मज़ा आएगा आज तो कालू कवे के इतने कहते ही बुल बुल आ जाती है अपना अंडा तोटा हुआ देखकर बुल बुल की आँखे तो लाल हो जाती है वो रोने लगती है किसने किया? ये सब किसने किया? मेरा गोंसला किस दूस्ट ने नीचे गिराया मैं छोड़ूँगी नहीं उसे बुल बुल रो रही थी सब पक्षी उसकी आवाज सुनकर आ जाते है अभी थोड़ी देर पहले तो मैं यहां से गुजिरा था तब तक तो गोंसला और अंडा दोनों सही सलामत थे ये कान अभी हुआ है कोई नजदीक का ही पक्षी होगा है तोबा गोंसला ही हटाना था तो कम से कम जालम अंडों को तो ना फेकता एक मा के लिए उसका बच्चा बिनिया में आने से पहले ही मर जाए ये बहुत बड़ा दुख है ऐसे वो सब बुलबुल को चुप करा रहे थे तब गोरी कवी बुलबुल के कान में दिहरे से बोलती है देखें बुलबुल दी मेरा नाम ना लेना मैंने आपके गोशले के पास इस मिठ्धू तोते को देखा था गोरी की ये बात सुनकर बुलबुल समझ जाती है मिठ्धू तोते मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूँगी तूने ही मेरे गोशले को तोड़ा है ताकि मैं यहां से कहीं दूर चली जाओ नाना बुलबुल जी ऐसा जोटा इलजाम मुझे पर न लगाएं मैं ऐसे गलत काम नहीं कर सकता बुलबुल कहां तोते की सुनती है वो तो सीधा मिठ्धू तोते को मारने लगती है मिठ्धू को मार खाते देख कवे तो बहुत खुस हो रही थे चडिया जैसे ही तोते को बचाने के लिए जाती कालु कवा उसे पकड़ लेता है आरे रे रे चडिया तुम कहां चली ऐसे बुरे तोते को बचाना नहीं चाहिए तुटने दो बिचारी का अंडा तोड़ दिया ऐसे तोते को खुम मार लगा कर बुल बुल वहां से चली जाती है कवे भी अपने घार आ गई थे बहुत मज़ा आया उस तोते को पिठते देख बहुत मज़ा आया मन खुस हो गया कालू वो चड़िया बड़ी सब की दोस्त बनी फिरती है मैंने उसको आज तक लड़ते हुए नहीं देखा मैं चाहती हूँ कि अब उसकी लड़ाई हो लेकिन गोरी छोटी चड़िया की लड़ाई करवाना तोते जितना आसान काम नहीं है मैं उसे बस मार खाते हुए देखना चाहती हूँ और ये काम हमें कल ही करवाना होगा तुम को ये उपाई निकालो फिर रात बुजर जाती है सुभा को भी गोरी के मन में बस यही ख्याल था कि चड़िया की लड़ाई कैसे की जाए वो नदी पर जाती है तोते भाईया बुलबुल ने आपको बहुत मारा मेरे पास ये दर्द की दवा है आप इसे लगाएं फिर दर्द नहीं होगा धन्यवाद चड़िया बहन मैं कल रात सो भी नहीं सका अब दवा लगा कर चैन से सो जाऊंगा चड़िया बहन क्या आपके पास और दवा है कल से लूसी के पंक में भी बहुत दर्द है हाँ कबुतर भाई मैं लूसी के लिए भी ये दवा बना दूंगी और साम को आपके घर दे आउंगी कालो ठीक ही बोल रहा था चड़िया की लड़ाई करवाना मुश्किल काम है वो सबसे कितने प्यार से बाते करती है इससे भला कौन लड़ेगा ऐसे सोचकर गोरी कभी वहां से चली जाती है एक दिन की बात है दोनों कभी भूके भटक रहे थे तभी वो एक फलो के बाग में गुश जाते है इतने में ही बाग का मालिक चील आ जाता है बात को बाद में सुनता है पहले मार लगा देता है फिर बाद में मत कहना की मेरी चार्च तूट गई बहुत बुरा है ये चील दादा गोरी कभी डर जाती है और दोनों वहां से बाहर निकल जाते है तभी गोरी के मन में चड़िया की लड़ाई करवाने का ख्याल आता है और वो दोनों रात को बाग से भर भर के फल तोड कर ले जाने लगते हैं कुछी दिनों में बाग खाली होने लगा था औरे औरे बाग के फल तेजी से गायब हो रहे हैं कौन है वो चोर जो मुझसे भी नहीं डरता एक बार हात आ जाए तो छोड़ूंगा नहीं चील बहुत गुस्से में था उसे देखर कवे उसके पास आ जाते हैं चील दादा हम जानते हैं आपके बाग से कौन पक्षी फल चुराता है मुझे उसका नाम बताओ उसकी मार मार के चटनी बना दूँगा चील जी हमारे जंगल की एक रानो चड़िया है वो हर रोज यहीं से टोकरी भर के फल ले जाती है और अपने दोस्त कवूतर मिट्रो को भी खलाती है और हाँ चील जी जब हमने उसे आपके बारे में बताया तो बोलने लगी मैं किसी चील दादा बादा से नहीं डरती उस चड़िया की ये मजाल आने दो उसे आज तो उसे छोड़ूंगा नहीं फिर कालू गोरी वहां से अपने जंगल लोट जाते हैं चड़िया का बूतर मिठो क्या तुम रोज रोज ये सूखा दाना खाते हो मैंने और कालू ने तो फलो की खोज कर ली है मेरे दोस्त का बहुत बड़ा फलो का बाग है तुम सब वहीं से मन चाहे फल खा सकते हो हाँ चड़िया चलो ये सूखा दाना खाखा कर मेरा मुह चल गया है आज तो नरम नरम फल खाते हैं हाँ हाँ तोते चल अभी तो मुह ही चला है थोड़ी देर में ये चौच भी तूट जाएगी चलो तो देर किस बात की जब कालू का दोस्त है तो डरने की क्या बात ऐसे वो तीनों दोस्त कालू गोरी के साथ चल देते हैं वो बात के बहुत नस्दीक थे अरे कालू हम तो तुम्हारे दोस्त के लिए खीर लाना भूल ही गए बिचारे ने कल कितने मन से बोला था कि उसे हमारे घर की खीर खानी है ठीक है गोरी बहन तो आप हमारे साथ चले कालू भहिया खीर ले आएंगे नहीं नहीं चडिया मुझे भी साथ जाना होगा खीर में मेरे भी डालने हैं तुम सब सीधे जाओ और तुमें बाग दिख जाएगा हम बस यू गए और यू आए इतना बोलकर कालू गोरी वहां से वापस चले जाते हैं वो तीनों दोस्तों भाग में आ गई थे चील दादा भी छुपकर देख रहा था और वो तीनों को लाटी से खूम मार लगाता है अच्छा तो वो छोटी चड़िया तू है आज तो पकड में आ गई तेरी चटनीना बना दी तो मेरा नाम चील दादा नहीं चील भीया मैंने कोई चोरी नहीं की हम तीनों तो पहली बार यहां आई हैं किरप्या हमें छोड़ दो हर चोर ऐसे ही बोलता है अब तो ये रसी कल सुबाही खुलेंगी ऐसे वो चील तीनों को पेर से बांद देता है और वहीं पर सो जाता है ये कवो की चाल थी हमें कैसे फसादिया हाँ कबोता मैं अब उन कवो की किसी भी बात पर यकिन नहीं करूंगा बस यहां से किसी भी तरह जान बच निकले वो तीनों बहुत दुखी थे तभी वहां बुलबुल आती है और चील दादा को कवे की सच्चाई बताती है चील दादा मैंने उन कवो को बाते करते सुना वो सब पक्षियों को आपस में लड़वाते हैं और आपके बाव से विफल उन्होंने ही चोरी किये वो बड़े मजे से अपने घर में खा रही थे मैं ये सब अपनी आँखों से देख कर आ रही हूँ चील को बुलबुल की बात पर यकीन हो जाता है और वो तीनों को छोड़ देता अगली सुबा कवे चील के भाग में आते हैं चील दादा हमने आपके चोरों को पकड़वाया हमें इनाम नहीं दोगे? हाँ क्यों नहीं? तुम्हें तो इनाम जरूर दूंगा ऐसे बोलते हुए चील एक बड़ी लाठी लाता है और दोनों का वो को खोब मार लगाता दोस्ट जालम अपने मजे के लिए निर्दोस पक्षियों को पिटवाया आज तो तुम दोनों की खेर नहीं मैं तुम दोनों को मार मार के भूत बना दूंगा ऐसे चील दोनों का वो की अच्छी खबर लेता गोरी कालू डर के मारे सब सच्चाई बता देती हैं लेकिन चील उन पर जराबी रहम नहीं करता और पूरी रात का वे पेर जे उल्टा लटक कर बिताते उन्हें सारी सैता में यादा आ गई थी आपका धल्यवाद कालू कवा बहुत गुस्ते वाला पक्षी था और साथ में जिद्धी भी वो अपने मा के साथ रहता जो की अब बूरी हो चुकी थी एक दिन की बात है मिठ्धू तोते की परचूने की दुकान पर ग्रहकों की लाइन लगी थी अरे बापरे यहां तो लंगी लाइन लगी है लगता है आज ही सबके घर का रासन खतम हो गया कबूतर भाई हमारे महले में बस एक ही तो परचूने की दुकान है इसलिए लाइन तो लगनी ही है अब आप भी जल्दी से लाइन में आ जाएं वरना और देर होगी कबूतर जल्दी से लाइन में लग जाता है तोता और उसकी पत्मी जल्दी जल्दी सबको सामान दे रहे थे और एक आलू बेटा मैं कब से तेरी रहा देख रही हूँ घर में रासन का सामान खतम हो गया जरा मिठ्टो की दुकान से ये सामान ला दे मा मैं घर के काम कब से करने लगा जो तुम मुझे ओडर दे रही हो खुद जाकर लाओ जलाना है मुझसे ना कहो तू कैसा बेटा है जो अपनी बूड़ी मा की एक बात भी नहीं मान सकता मेरे पंखो में रात से दर्द है इसलिए तुझे बोल रही हूँ अगर तुझे खाना नहीं खाना तो मतला कालू कवे का तो बाहर जाने का बिलकुल मन नहीं था मगर उसे जोरो की भूख भी लगी थी इसलिए वो मा से पैसे और थेला लिए चला जाता है अब थोड़े से रासन के लिए मुझे घंटो इस लाइन में लगना पड़ेगा नहीं नहीं कुछ और सोचना पड़ेगा फिर कालू कवा सब को घूरते हुए आगी चला जाता है और मिठ्थू से बोलता है मुझे ये सामान दे दो जल्दी करो देखो भाई साब जी सब को लाइन में ही रासन मिलेगा और आप लाइन में नहीं हो इसलिए पीछे से लाइन में आओ हाँ हाँ हम सब क्या पागल है जो घंटों से यहां खड़े हैं चलो चलो अब चपचाप लाइन में लग जाओ यह सब बाते सुनकर कालू कावबा गुस्से में लाल पिला हो जाता है सामने रखा कैंडी का डबा उठा कर जोर से जमीन पे फैंक देता है तोता और उसकी पत्ली तो डर जाते हैं अब पहले मुझे सामान तो वरना अभी के अभी एक और डबा फैक दूँगा नहीं नहीं कवे हम देते हैं हमारी दुकान को कुछ मत करना लाओ अपना पर्चा दो अरे बहन जी ये तो गलत है आप इसकी सिकायत करने के बजाए बल्कि इससे डर रही हो चरबी से फूले हुई मोटे कबूतर तुझे बहुत बता है क्या गलत और क्या सही रोको पहले तेरी खबर लेता हूं कालू कवा कबूतर से बलाई करने लगता है कालू कवा ताकत वर्था वो कबूतर को जमीन पर गिरागरा के मारता है तो से पत्ली पत्ली उसका बचाने लगते हैं कवे जी ये लो आपका सामान अब कबूतर को छोड़ दो कबूतर बहुत पिट गया अब आगे से याद रहे जब भी मैं रासन लेने आओं तो सबसे पहले मुझे ही मिलना चाहिए वरना एक-एक की हालत इससे भी बुरी करूंगा याद रहे ऐसे धमकी दे कर हंसता हुआ कालो कवा वहां से चला जाता है ये बुरा कवा मेरे घर के पास में ही रहता है कबूतर भाई मैं आपको चिप रहने को बोलने वाली थी तब तक आपने इसे टोक दिया तो मुझे माफ करें मैं बोलने वाली थी कोई बात नहीं चडिया बहन इस जालम कवे को अपने बुरे कर्मो का फल जरूर मिलेगा हाँ वो तो है अब आप जाए बुल-बुल वेद से दवा करा ले मैं आपका रासन घर पहुँचा दूंगी ऐसे कबोतर अपनी दवा कराने के लिए चला जाता है कुछ समय बीत जाता है अब तो कालू कवा अपनी बुरी मा से भी खूब लड़ाई करता मा ये कितना बेसवाद खाना है लगता है आप खाना बनाना भूल गई हो मैं नहीं खाऊंगा ये खाना कालू बेटा हर समय तो मुझे पर चलाता रहता है कभी खाने में नुकस तो कभी कपड़ों में नुकस ये नहीं सोचता तेरी बुड़ी मा की उम्र अब सुक चैन पाने की है और एक तू है मुझे चैन से रहने भी नहीं देता तो क्या अब मैं घर में काम करने के लिए नौकरानी भी रख लो उसको देने के लिए पैसे कहां से आएंगे और तुम क्या करोगी अरे नहीं नहीं बेटा मेरा वो मतलब नहीं है अब तु साधी कर ले और बहू होने का सुख मुझे दे दे मैं कब तक बूढ़ी काम करती रहूंगी हाँ ये सही रहेगा वो घर का सारा काम करेगी और दहेज में भर भर के दाना भी लाएगी जल्दी जल्दी कराओ मेरी साधी किसी अच्छे घर से बाब चलाओ ममा कवी का चेहरा तो खुसी से चमग गया था वो दूसरे दिन अपनी पढोसी चड़िया सी बोलती है रानो बेटी कालू ने साधी के लिए हाँ बोल दिया है अगर तेरी नजर में कोई कवी हो तो बताना माफ करना माजी मेरी नजर में ऐसी कोई कवी नहीं रानो के साथ कबूतर की पतनी लूसी वीवा खड़ी हुई थी जैसे ही उसे पता चलता है कि ये बुरे कवे की मा है वो तो उस पर बढ़क जाती है तो वो तुम हो उस जालम बुरे कवे की मा उसकी साधी कराने में सरम नहीं आते मेरे बोले पती को मारा उसे तो जहनुम में भी जगाना मिले, पतनी कहां से मिलेगी हाँ माजी, कालू कवा बहुत बुरा कवा है, जिस भी कवी से उसकी साधी होगी उसका जीवन तो नरक बन जाएगा, ना जाने कौन वो दुखी कवी होगी, जो कवे की दुलहन बन के आएगी हाँ हाँ रानो बहन, ये बुड़ी हाथो कुछी समय में वर जाएगी, बेचारी वो रह जाएगी, उस जालम कवे के साथ ऐसे बोलते हुए वो दोनों वहाँ से चली जाती है, ममा कवी को तो बहुत बुरा महसूस हो रहा था और ऐसे ही कुछ महीने बीट जाते हैं, कवार रोज अपनी मा से पूस था मा, तीन महीने निकल गए, आप मेरी साधी क्यों नहीं करा रही कालो बेटा, मुझे नहीं चाहिए बहु का सुख, इसलिए मैं तेरी साधी नहीं करा सकती और वैसे भी, अब मैं कुछ समय बाद मर जाऊंगी, फिर तुम एकदम अकेले पड़ जाऊंगी ना घर में और ना बहार, तुससे कोई बात करने वाला नहीं होगा, तो तु ऐसे ही रह ले मा, ये क्या बात हुई, पहले तो खुद ही बोल रही थी, कि साधी कर ले और अब देखो, कैसे अकड दिखा रही हो, तुम कैसी मा हो, अपने बेटे को खुआरा देखना चाहती हो, तुम बुरी मा हो कालू बेटा, सब तेरी बुराईया करते हैं, कोई अपनी बेटी तुझे देना नहीं चाहता सब डरते हैं तुझे, अगर तुझे अपना वेवार नहीं बदलेगा, तो कोई कवी तुझे साधी नहीं करेगी अब तुही बता, मैं इस समय क्या कर सकती हूँ कालू कवी को अपनी मा की बाते कांटे की तरह चुब रही थी, वो उसकी बातों पर कोई धिहन नहीं देता कुछ दिनों बाद ममा कवी की मौत हो जाती है, अब कालू कवी घर में अकेला था, उसके बुरे वेवार के कारण, उससे मिलने कोई याता जाता नहीं एक दिन वो अपनी मा को याद करके रो रहा था, मा, मा, मेरा मन नहीं लगता, तुम कहा चली गई, मुझसे गल्दी हो गई, मैंने अपना बेवार नहीं सधारा, और देखो, आज मुझसे मिलने कोई नहीं आता, बात करने को अभी कोई तयार नहीं, मैं अकेला हूँ, सब म अपनी जित पर अड़ा हुआ था, तो त्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है, हमेशा अपने माबाप का कहना मानो, और बुरे वियवार का त्याप करो, आपका धन्यवाद लड़ू बन रहे थे, गुलाब जामुन सिक रहे थे, पूड़िया तेल में गोते खा रही थी, सब पक्षियों का पसीने से बुरा हाल था, क्योंकि इस बिहानक गर्मी में, रानों की बेती गुडिया की आज साधी जो थी कालू जी, सुभा से दस बार मेकप लगा चुकी, लेकिन इस गर्मी में सब पसीने से बह जाता है, मैं क्या करूँ गोरी, छोड़ो ये मेकप लगाना, अब चल भी दो, सब पक्षी आ गए होंगे कालू, बस पांच मिनट और रुको, मैं अब ही आती हूँ कालू कवा गोरी का घर के बाहर इंतजार कर रहा था, मगर गोरी कवी तो कैई घंटों से अपनी मेकप में लगी हुई थी कालू कवा धूप में खड़ा-खड़ा परेसान हो जाता है ठीक है, मैं जाता हूँ, जब तुमहरा मेकप अच्छे से हो जाए, तो आ जाना ऐसे बॉल कर कालू साधी में चला जाता है फंक्सन दिन का था, कालू तो जाते जाते ही पसीने में तल हो जाता है रानो बहन, आपने साधी गर्मी में नहीं करनी थी, मेरा तो पसीने से बुरा हाल है कालू भाया, अब मैं क्या कर सकती हूँ, जब की उपर वाले की मर्जी थी, ये तो तब ही हो रही है वैसे आप ठीक कहते हो, इस गर्मी से सब का बुरा हाल है रानो जी, मैं आपकी बहन को लेने वेस्टरंड जा रहा हूँ, वो काफी देर से खड़ी है हाँ हाँ टुन्नो जी, आप जल्दी जाएं, और एक बरफ की सिल्ले भी ले आना घर में जितनी भी बरफ आई थी, वो सब महमानों को पामी पलाने में खत्म होगी फिर टुन्नो चड़ा वहां से चला जाता है, और तब ही उसके पास कबूतर आता है रानो बहन, बरात आने में कितना समय लगेगा, काड में तो दस बजे का लिखा था ओय कबूतर लगता है पहली बार साधी में आया है, पता नहीं है जब काड में दस बजे लिखा हो तो बरात दो तिन घंटे लेट ही आती है, कम से कम एक बजे खाना मिलेगा नहीं कालो, खाना बस सिरू ही होने वाला है, बरात का इंतजार नहीं कर सकते इसलिए टनोजी ने खाना अभी से लगवा दिया, ऐसे गर्मी के बहंकर मौसम में सब पक्षी साधी इंजोई कर रहे थे, कोछी पलों में खाना सिरू हो जाता है लेडिज पक्षियों ने तो भर-भर के मेक अप किया था, गोरी कवी तो सबसे अलगी दिख रही थी, सब उसे ही घूर रहे थे गोरी आपने इतना सारा गहना पहना है, गर्मी नहीं लग रही क्या, लग तो रही है मगर साधियों में सब ऐसे ही त्यार होते हैं, बारात दिल्ली से आ रही है, तो अच्छे से त्यार होना जरूरी है तुम्हारी तरह नहीं ऐसे आगी हो, जैसे टेंट में दोने बीन रही हो ऐसे बाते कर, गोरी रानो के घर में चली जाती है, और रानो से बोलती है रानो बहन गुडिया बेटी कहा है जरा मैं भी तो देखू उसका मेंकप कैसा हुआ है गोरी बहन गुडिया अभी पालर से नहीं आई बस आती ही होगी अरे रानो आपने कितनी छोटी जोलरी पहनी है तुम्हारी बेटी की साधी है कुछ बड़ा बड़ा सा पहनो गोरी गर्मी में ये ही नहीं सुहा रहे मन करता है इन्हें भी उथार के रख दूँ ओहो अब बस भी करो लाओ मैं तुम्हें त्यार करती हूँ बरात वाले क्या क रहेंगे लड़की की मा कैसी है फिर गोरी रानो को सीसे के सामने बिठाती है उसे पाउडर लगाती बड़े बड़े जुमके पहनाती हार पहनाती और गहरी गहरी लिपिस्टिक भी लगाती है देखो रानो अब लग रही हो दुलहन की मा अरे गोरी बहन आपने ये कैसा मे और जल्दी से गुडिया के पालर पहुत जाता है गुडिया एक्दम त्यार बैठी थी अरे गुडिया अगर आप त्यार हो तो घर क्यों नहीं आ रहीं कालू अंकल देखो ना, बाहर कितनी गर्मी है, अगर मैने धूप में पाउं भी रखा, तो गर्मी से सारा मैकब धुल जाएगा, फिर आप ही बताएं, मैं बाहर कैसे आ सकती हूँ, मेरा इतना महंगा मैकब खराब हो जाएगा, मैं बाहर नहीं आओंगी, लेकिन गुडिया गुडिया बेटी, धूप तो साम तक रहेगी, फिर आप घर कब चलोगी, बारात दरवाजे पर खड़ी है, चाहे कुछ भी हो, मैं अपना मेकब खराब नहीं करूंगी, जब छाया हो जाएगी, तो मैं आ जाऊंगी, गुडिया बेटी, ऐसी जिद ना करो, बाराती क्या स जाने कहां व्यस्त है, अब किसे भेजू, ये गुडिया भी ना, ना जाने कैसी कैसी जिद करती है, ये नहीं जानती, आज उसकी साधी है, बस अपनी ही मनमानी करनी, रानो बेहन चिंता ना करे, मैं जाता हूँ, और गुडिया बेटी को लेकर आता हूँ, आप तब तक ब गुडिया नहीं मानती, अब तो बरात को भी सक होने लगा था, लड़के पक्षी की मा, गुडिया के बारे में पूछने लगती है, देखें बेहन जी, अब तक गुडिया को आ जाना चाहिए था, आप सच सच बताएं, आखिर बात क्या है, औरे बात कुछ भी नहीं है, ब ममा, अब गुडिया की ही क्या गलती है, हमने भी तो आने में कही घंटे लगा दिये, जब की समय दस बजे आने का दिया था, सोनु बेटा, साधी भी हमें देर होती है, लेकिन अब ये बता, आखिर करना क्या है, उस गुडिया को वहीं लेने चले क्या, बहन जी, आप आरा सब इंतजार कर रहे हैं, तुम चल नहीं सकती, ममा, मैंने गर्मी में साधी करने से मना किया था, मैं नहीं आउंगी, जब तक मौसम ठंडा नहीं होता, मेरा सारा मेकप खराब हो जाएगा, आप समझ क्यों नहीं रही, पूरे दस हजार रपे दिये है, ये लड़की पागल होगी है, दस हजार के मेकप के चक्कर में साधी करने से इंकार कर रही है, ममा चड़िया बहुत परेसान थी, वो अपनी दोस्त जादूइपड़ी को याद करती है, और उसे सारी बात बताती है, चड़िया रानी बस इतनी सी बात थी, आपने मुझे पहले क्यों नहीं बु लेगी और फिर आपका मेंकब भी खराब नहीं होगा धन्यवाद परी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद वरना आज तो मेरी जान ही निकल जाती फिर गुडिया बर्फ की दोली में बैठ जाती है और बहुत खुस होती है ममा इसमें तो जराभी गर्मी नहीं लग रही गुडिया बरफ की डोली में ही अपने सस्राल के लिए विदा कर दी जाती है और मम्मा च्डिया राहत की सांस लेती है गोरी बहन चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन गर्मी में साधी कभी ना करना अगर मेरी दोस्त जादूई परीना होती तो ना जाने आज क्या होता मैं तो बा झाल बाद।